अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। I am Syeda Kamila Nadeem, I am your biology teacher for class ninth. Students, आज हम पढ़ने जा रहे हैं endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum को डिटेल में स्टडी करने के लिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ। स्टूडेंट्स, आज हम नया ऑर्गेनेल पढ़ने जा रहे हैं और वो है endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum को स्टडी करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमने पिछले lecture में प्लास्टिड्स को स्टडी किया था और हमने प्लास्टिड्स की थ्री टाइप्स को डिटेल में स्टडी किया, जैसे कि क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। हमने क्लोरोप्लास्ट की डायग्राम भी देखी थी। आज हम endoplasmic reticulum की डिटेल पढ़ेंगे और साथ ही साथ हम endoplasmic reticulum की डायग्राम भी देखेंगे। तो हम endoplasmic reticulum को स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, endoplasmic reticulum भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट सेल ऑर्गेनेल है और आप लोगों को पता है कि सेल ऑर्गेनेल की अगर हम बात करें तो सेल ऑर्गेनेल क्या होता है? वो सब सेलुलर स्ट्रक्चर जो कि किसी भी सेल को बनाता है, इसको हम कहते हैं ऑर्गेनेल या फिर सब सेलुलर स्ट्रक्चर ऑफ सेल। तो endoplasmic reticulum भी एक सब सेलुलर स्ट्रक्चर है, या ये हम कह सकते हैं कि ये भी एक ऑर्गेनेल है जो कि सेल के अंदर मौजूद होता है और अगर endoplasmic reticulum सेल में मौजूद ना हो तो सेल अपने जो फंक्शंस है वो परफॉर्म नहीं कर सकता, क्योंकि हर ऑर्गेनेल की जो है वो अपनी इंपॉर्टेंस है, उसके अपने फंक्शंस है जो कि परफॉर्म होंगे तो कलेक्टिवली एक सेल का फंक्शन जो है वो परफॉर्म होगा। तो हम देखते हैं endoplasmic reticulum की डेफिनेशन पहले हम लोग देख लेते हैं। अगर हम इसकी डेफिनेशन की तरफ जाएं तो हम ये कहते हैं कि endoplasmic reticulum एक नेटवर्क है, ठीक है, और हम ये कहेंगे कि ये एक नेटवर्क है किस चीज़ का? ये नेटवर्क है इंटरकनेक्टेड चैनल्स का, नेटवर्क ऑफ इंटरकनेक्टेड चैनल्स। और ये चैनल्स या ये जो रास्ते लाइक या फिर हम देखते हैं कि ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स जो आपको नज़र आ रहे हैं, जिनका आप लोगों को जो है एक नेटवर्क नज़र आ रहा है, तो ये नेटवर्क आप लोगों को कहाँ पे नज़र आएगा, किन दो मेम्ब्रेन्स के दरमियान नज़र आएगा, वो भी इसकी डेफिनेशन में ही शामिल है। तो हम ये देखते हैं, हम ये कहते हैं कि चैनल्स, जैसे हम कहते हैं कि रास्तों को भी हम जो है वो चैनल्स कह सकते हैं। तो हम कहते हैं कि ये जो है वो जब आप इस, इसके स्ट्रक्चर पे गौर करेंगे endoplasmic reticulum के, तो आप लोगों को ऐसा लगेगा जैसे एक नेटवर्क के चैनल्स का, यानी रास्तों, कुछ बहुत सारे रास्ते हैं जो आपस में मिले हुए हैं, इंटरकनेक्टेड है, आपस में अंदर ही अंदर से जो है वो ये रास्ते जो है वो क्या हो रहे हैं, मिले हुए हैं, ठीक है। तो हम कहते हैं कि ये नेटवर्क है ऑफ इंटरकनेक्टेड चैनल्स और ये कहाँ से एक्सटेंड हो रहे हैं, एक्सटेंड्स from cell membrane to nuclear envelope. अगर हम इसकी डेफिनेशन पे गौर करें तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि endoplasmic reticulum नेटवर्क है इंटरकनेक्टेड चैनल्स का, जो कि किसके दरमियान प्रेजेंट है, सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन के दरमियान, और ये कहाँ तक फैला हुआ है, ये न्यूक्लियर एनवेलप तक फैला हुआ है। ठीक है, जैसे स्टूडेंट्स हम यूँ कह सकते हैं कि दो मेम्ब्रेन्स के दरमियान में आप लोगों को बहुत सारे जो है वो रास्ते नज़र आएंगे, ठीक है, और उन रास्तों का आपको नेटवर्क नज़र आएगा जो कि आपस में मिला हुआ है। अब हम देख लेते हैं कि endoplasmic reticulum की अगर हम टाइप्स देखें तो दो टाइप्स होती हैं endoplasmic reticulum की, और वो टाइप्स जो है वो हम देखते हैं कि वो किस बेस पर हम जो है वो इन टाइप्स को जो है वो आपको बता देते हैं कि किस बेस पे हम इनकी दो टाइप्स जो है वो स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टूडेंट्स ये देखते हैं कि आपको ये एक endoplasmic reticulum नज़र आ रहा है, और इस endoplasmic reticulum में आपको जो है वो दो तरह के endoplasmic reticulum नज़र आ रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि जो endoplasmic reticulum है वो दो फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है। आप लोगों को यहाँ पर जो है वो ये चैनल का एक नेटवर्क नज़र आ रहा है, यानी ये डिफरेंट आपको जो है वो रास्ते की तरह के आपको ये चैनल्स या ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स नज़र आ रहे हैं जो आपस में मिले हुए हैं। ठीक है, जैसे ये चैनल, ठीक है, ये आपस में क्या है, इंटरकनेक्टेड है, सारे चैनल्स आपस में क्या है, इंटरकनेक्टेड है। इसके ऊपर आपको जो है वो ब्लू कलर के डॉट्स नज़र आ रहे हैं जो कि हैं राइबोसोम्स। तो ये तो हो गया नेटवर्क, ठीक है, ये नेटवर्क ऑफ चैनल्स है, और यहाँ पर आपको ये जो डॉट लाइक स्ट्रक्चर्स नजर आ रहे हैं ये हैं राइबोसोम्स। ये जो आपको डॉट लाइक स्ट्रक्चर्स नजर आ रहे हैं ये क्या है, राइबोसोम्स हैं। वो endoplasmic reticulum जिसको कि हम देखें और आपको वो रफ अपीयरेंस दे, यानी आपको उसके ऊपर कुछ और स्ट्रक्चर्स भी नजर आए, ऐसे endoplasmic reticulum को हम नाम देते हैं rough endoplasmic reticulum का। क्योंकि स्टूडेंट्स अगर हम लोग इस endoplasmic reticulum को देखते हैं तो आपको एक रफ अपीयरेंस नजर आ रही है, ठीक है, इसके ऊपर आपको राइबोसोम्स भी नजर आ रहे हैं। तो हम इस endoplasmic reticulum को नाम देंगे, मैं यहाँ पर जो है वो लेबल कर देती हूँ, हम इस endoplasmic reticulum को नाम देंगे आर ई आर का। आर ई आर का क्या मतलब है, rough endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum. और अगर हम लोग यहाँ पर देखें, ये जो आपको चैनल्स नजर आ रहे हैं, यहाँ पर आपको किसी किस्म के डॉट्स या किसी किस्म के स्पॉट्स ब्लू कलर के नजर नहीं आ रहे। इसका मतलब ये हुआ कि ये वो endoplasmic reticulum है जो कि सेकंड फॉर्म है endoplasmic reticulum की विदाउट राइबोसोम्स। और यहाँ पर आपको एक बहुत ही स्मूथ सी अपीयरेंस नजर आ रही है, बहुत ही इवन सी अपीयरेंस नजर आ रही है, किसी किस्म के कोई भी स्पॉट्स या डॉट्स आपको नजर नहीं आ रहे। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो endoplasmic reticulum है ये है smooth endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum. और इसको हम लोग नाम देते हैं, यानी अगर हम इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहें तो इस smooth endoplasmic reticulum को हम लोग एस ई आर के तौर पे जो है वो हम इसकी एब्रीविएशन लिखते हैं। S E R means smooth endoplasmic reticulum और R E R means rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum के ऊपर आपको नजर आएंगे राइबोसोम्स और smooth endoplasmic reticulum के आपको ऊपर किसी किस्म के भी राइबोसोम्स नजर नहीं आएंगे। तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं, हेडिंग हम बनाते हैं अब फॉर्म्स ऑफ endoplasmic reticulum की। तो हमने कितनी फॉर्म्स यहाँ पर पढ़ी endoplasmic reticulum की? दो फॉर्म्स हमने पढ़ी हैं। यहाँ पर आप हेडिंग देंगे फॉर्म्स ऑफ ई आर, और ई आर का क्या मतलब है? Endoplasmic reticulum. आप इसको शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं ई आर, या फिर आप इसको फुल फॉर्म में लिख लें endoplasmic reticulum. कितनी फॉर्म्स हैं? हमने टू फॉर्म्स पढ़ी, एक है आर ई आर यानी कि rough endoplasmic reticulum और दूसरी फॉर्म है एस ई आर यानी कि smooth endoplasmic reticulum. स्टूडेंट्स, अब हम लोग जो है वो इनकी डेफिनेशंस देखते हैं। rough endoplasmic reticulum की क्या डेफिनेशन है और इसका क्या रोल है वो हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं rough endoplasmic reticulum की, जिसको क्या हम लोग क्या कह रहे हैं, आर ई आर। अगर हम लोग rough endoplasmic reticulum को देखें तो इसकी अपीयरेंस जैसे मैंने आप लोगों को बताई तो वो क्या होगी, वो होगी रफ अपीयरेंस। और जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि रफ अपीयरेंस इसकी क्यों होगी, क्योंकि इसके ऊपर आप लोगों को कुछ और स्ट्रक्चर्स या ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर्स नजर आएंगे और वो ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर्स जो आप लोगों को नजर आ रहे हैं वो क्या हैं, राइबोसोम्स हैं। ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर्स आपको इसकी सरफेस में नजर आएंगे Granular structures are present on surface of rough endoplasmic reticulum. और ये जो ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर्स हैं, ये स्ट्रक्चर्स हैं राइबोसोम्स। कौन से स्ट्रक्चर्स हैं? राइबोसोम्स। स्टूडेंट्स, जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम लोग जो है वो राइबोसोम्स को एक और कौन सा नाम देते हैं, हम लोग नाम देते हैं इसको प्रोटीन फैक्ट्री का। तो हम ये देखते हैं कि जो प्रोटीन फैक्ट्री है या राइबोसोम्स हैं, इनका यहाँ पर क्या रोल है। राइबोसोम्स का आप लोगों को पता है रोल ये है प्रोटीन फैक्ट्री। और प्रोटीन फैक्ट्री हम इनको क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सिंथेसाइज करते हैं प्रोटीन को। तो इसका मतलब ये हुआ कि क्योंकि rough endoplasmic reticulum के ऊपर मौजूद होते हैं राइबोसोम्स, इसलिए rough endoplasmic reticulum का रोल या फंक्शन भी क्या होगा? प्रोटीन सिंथेसिस करना। और ये प्रोटीन जो है वो कहाँ पर सिंथेसाइज होगी? ये सिंथेसाइज होगी इन राइबोसोम्स में जो कि rough endoplasmic reticulum के सरफेस पे प्रेजेंट है। तो rough endoplasmic reticulum का जो रोल या फंक्शन होगा वो क्या होगा? प्रोटीन सिंथेसिस, यानी प्रोटीन बनाना। इसके बाद स्टूडेंट्स हम ये देखते हैं कि एस ई आर या फिर smooth endoplasmic reticulum क्या होता है और उसका क्या रोल है। तो smooth endoplasmic reticulum की अगर हम लोग बात करें तो हम ये कहते हैं कि एस ई आर की अगर हम अपीयरेंस देखें तो इसकी होती है स्मूथ अपीयरेंस, या इसकी सरफेस आपको स्मूथ नजर आती है। और हम देखते हैं इसका मतलब ये हुआ, ये स्मूथ क्यों नजर आ रही है आपको, क्योंकि यहाँ पर किसी किस्म के कोई भी राइबोसोम्स मौजूद नहीं होते, जिसकी वजह से इसकी सरफेस पे आपको किसी किस्म के कोई ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर्स आपको नज़र नहीं आएंगे और इसकी अपीयरेंस बहुत ही स्मूथ या फिर बहुत ही इवन होगी। No ribosomes are present on surface. क्योंकि इनके ऊपर किसी किस्म के राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं है, इस वजह से इनका जो फंक्शन होगा या रोल होगा वो बिल्कुल डिफरेंट होगा from the rough endoplasmic reticulum. और इनका रोल क्या है वो हम देख लेते हैं। हम रोल की जगह जो है वो फंक्शन की भी हेडिंग दे सकते हैं, या आपकी मर्जी, आप रोल कह लें या फंक्शन कह लें, एक ही बात है। तो अब हम देख लेते हैं कि इसका क्या रोल है या क्या फंक्शन है Role of S E R. Students, हम ये देखते हैं कि smooth endoplasmic reticulum protein synthesize नहीं कर सकता क्योंकि इनके ऊपर राइबोसोम्स मौजूद नहीं है। तो इसका क्या रोल है? हम देखते हैं कि ये लिपिड metabolism करेगा, यानी ये लिपिड को क्या करेगा, बनाएगा भी और उसकी ब्रेकडाउन में भी हेल्प करेगा। लिपिड metabolism में ये इन्वॉल्व होगा। इसके अलावा हम देखते हैं कि ये डिटॉक्सिफिकेशन भी करेगा, किसकी, टॉक्सिन्स की या हार्मफुल सब्सटेंसेस की। सेल में मौजूद अगर को, कोई भी किसी किस्म के भी हार्मफुल सब्सटेंसेस हैं या टॉक्सिन्स हैं, पॉइजनस सब्सटेंसेस हैं, तो ये उनको डिटॉक्सिफाई करेगा, ठीक है, यानी ये इनको लेस टॉक्सिक या नॉन टॉक्सिक सब्सटेंसेस में कन्वर्ट करेगा। डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ हार्मफुल सब्सटेंसेस। साथ ही साथ हम लोग ये देखते हैं कि ये smooth endoplasmic reticulum बहुत सारे मटेरियल्स को सेल के एक पार्ट से दूसरे पार्ट में पहुंचाने के लिए भी या ट्रांसपोर्टेशन में भी यूज होगा। ये किसके अंदर और इन्वॉल्व होगा? Help in transport of materials from one part of cell to the other, one part of cell to the other. तो स्टूडेंट्स, हमने ये देखा कि smooth endoplasmic reticulum और rough endoplasmic reticulum में क्या डिफरेंस है। Endoplasmic reticulum हम किसको कहते हैं? Endoplasmic reticulum जो है वो हम ऐसे नेटवर्क ऑफ इंटरकनेक्टेड चैनल्स को कहते हैं जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियर एनवेलप के दरमियान प्रेजेंट होता है। ये दो फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, rough endoplasmic reticulum और smooth endoplasmic reticulum में। rough endoplasmic reticulum की जैसे मैंने आप लोगों को डायग्राम में दिखाया था कि उसकी रफ अपीयरेंस होती है क्योंकि उस पर ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं, यानी राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। राइबोसोम्स की प्रेजेंस की वजह से rough endoplasmic reticulum प्रोटीन को सिंथेसाइज करने में हेल्प करता है। Smooth endoplasmic reticulum जो है इसके ऊपर किसी किस्म के राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं होते हैं, जिसकी वजह से इसकी अपीयरेंस बहुत ही स्मूथ या इवन होती है। और ये जो रोल प्ले करते हैं ये लिपिड metabolism में अपना रोल प्ले करते हैं, डिटॉक्सिफिकेशन और हार्मफुल सब्सटेंसेस में अपना रोल प्ले करते हैं। साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि ये डिफरेंट मटेरियल्स को एक पार्ट ऑफ सेल से दूसरे पार्ट ऑफ द सेल के अंदर जो है वो ट्रांसपोर्ट करने में भी हेल्प करते हैं।
इसके अलावा ये प्रोटीन क्यों नहीं सिंथेसाइज कर सकते? क्योंकि इनके ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। अब स्टूडेंट्स मैं आपसे एक क्विक रिव्यू ऑफ lecture के बाद आपसे एक छोटा सा क्विज लूँगी और उस क्विज की मदद से मुझे पता चलेगा कि आप लोगों को आज के टॉपिक की समझ आई है या नहीं। तो ये क्विज जो मैं आपसे लेने जा रही हूँ इसकी आपने करनी है रिटन प्रैक्टिस, क्योंकि ये वो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जो कि एग्ज़ाम्स में रिपीट होते रहे हैं और आप लोगों के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो पहला जो क्वेश्चन है वो है डिफाइन ई आर, यानी endoplasmic reticulum को डिफाइन करें। तो आप लोगों को पता है कि endoplasmic reticulum जो है ये नेटवर्क है किसका, इंटरकनेक्टेड चैनल्स का, और ये प्रेजेंट होता है कहाँ पर, न्यूक्लियर एनवेलप और सेल मेम्ब्रेन के दरमियान। इसके बाद स्टूडेंट्स आप लोगों को पता होना चाहिए name forms of E R. तो आप लोगों को पता है कि endoplasmic reticulum की दो फॉर्म्स हैं, एक है rough endoplasmic reticulum और एक है smooth endoplasmic reticulum. आप लोगों ने यहाँ पर सिर्फ नेम्स लिखने हैं क्योंकि उन्होंने डिटेल अगर नहीं मांगी तो आप डिटेल नहीं देंगे, आप सिर्फ नेम्स लिखेंगे। तो इस तरह के शॉर्ट क्वेश्चंस भी जो है वो आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे हम लोग ने प्लास्टिड्स की जब टाइप्स पढ़ी थी तो आपसे सिर्फ प्लास्टिड्स की टाइप्स के नेम्स भी पूछे जा सकते हैं। इसके बाद हमारे पास जो थर्ड क्वेश्चन है वो हम देख लेते हैं। Give role of R E R, यानी rough endoplasmic reticulum का रोल बताना है आपने। तो rough endoplasmic reticulum का रोल क्या है कि ये रा-, ये प्रोटीन को सिंथेसाइज करते हैं क्योंकि इनके ऊपर प्रेजेंट होते हैं राइबोसोम्स, और राइबोसोम्स को हम क्या कहते हैं कि ये प्रोटीन फैक्ट्री हैं, इसीलिए rough endoplasmic reticulum भी प्रोटीन सिंथेसिस में इन्वॉल्व होते हैं due to presence of these ribosomes. और फोर्थ क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो पेपर में जो है वो रिपीट भी बहुत बार हुआ है, तो वो है why rough endoplasmic reticulum are named so, यानी हम rough endoplasmic reticulum को rough endoplasmic reticulum क्यों कहते हैं, इसकी रीजन आप लोगों को पता होनी चाहिए। Why rough endoplasmic reticulum are named so, यानी इसका नाम हमने ये क्यों रखा हुआ है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि rough endoplasmic reticulum को rough endoplasmic reticulum इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी होती है rough appearance due to presence of granular structures, जो कि क्या हैं, राइबोसोम्स हैं, जिसकी वजह से rough endoplasmic reticulum आपको अपीयरेंस कैसे देता है, रफ अपीयरेंस देता है। इसके बाद हमारे पास फिफ्थ शॉर्ट क्वेश्चन है जो कि है Give role of S E R, यानी smooth endoplasmic reticulum का आप रोल बताएं। Give role of S E R. S E R का क्या रोल है कि ये लिपिड metabolism में इन्वॉल्व होता है और ये ट्रांसपोर्टेशन करता है डिफरेंट मटेरियल्स की from one part of cell to the other, और साथ ही साथ ये डिटॉक्सिफिकेशन करता है डिफरेंट टॉक्सिन्स की या हार्मफुल सब्सटेंसेस की। और ये प्रोटीन सिंथेसिस में क्यों इन्वॉल्व नहीं होता? क्योंकि इसके ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं होते। इसके बाद स्टूडेंट्स आप लोगों से यहाँ से जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, और लॉन्ग क्वेश्चन में आपको क्या आएगा, write note on endoplasmic reticulum, या फिर आपसे जो है वो किस तरह ये सवाल किया जा सकता है, आपसे सवाल किया जा सकता है write note on types of endoplasmic reticulum, यानी ई आर की टाइप्स में नोट लिखें। या आपको ये इस तरह भी पूछा जा सकता है कि define E R and explain its types. तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि आप लोगों को ये एक ही सवाल है जो कि डिफरेंट अंदाज से आपसे पूछा जा रहा है, तो आप लोगों ने जो है वो इसके अंदर इसको किस तरह एक्सप्लेन करना है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। आप लोगों ने इसको एक्सप्लेन ऐसे करना है कि सबसे पहले आप लोगों ने इसकी डेफिनेशन लिखनी है endoplasmic reticulum की, फिर आप लोग फॉर्म्स के सिर्फ नेम्स लिखेंगे, फिर आप लोग जो है वो एक्सप्लेन करेंगे rough endoplasmic reticulum को, इसका आप लोग रोल लिखेंगे, फिर आप लोग smooth endoplasmic reticulum को एक्सप्लेन करेंगे, इसका रोल लिखेंगे एंड पर पॉइंट्स की फॉर्म में। और लास्ट पर स्टूडेंट्स आप लोगों ने क्या करना है कि आप लोगों ने rough endoplasmic reticulum और smooth endoplasmic reticulum को शो करने के लिए डायग्राम ड्रॉ करनी है, जिसके अंदर आप लोग rough endoplasmic reticulum के ऊपर राइबोसोम्स बनाएंगे, उनको लेबल करेंगे, और smooth endoplasmic reticulum की सरफेस बिल्कुल स्मूथ होगी जिस पे कोई राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं होंगे, आप उसको जो है वो लेबल करेंगे smooth endoplasmic reticulum के तौर पे, और इस तरह आपका ये जो क्वेश्चन है ये अटैम्प्ट हो जाएगा। और स्टूडेंट्स आप लोगों ने ये डायग्राम हमेशा पेन से ड्रॉ करनी है, आप लोगों ने इसको अच्छे तरीके से लेबल करना है। और आप लोगों के लिए आज एक छोटी सी एक्टिविटी है, और वो एक्टिविटी ये है कि ये जो क्विज में मैंने आप लोगों से क्वेश्चंस पूछे हैं आपने इनकी रिटन प्रैक्टिस करनी है। आप लोगों ने endoplasmic reticulum को जो लॉन्ग मैंने क्वेश्चन आप लोगों को बताया है, आप लोगों ने उसको भी जो है वो इसी तरह एक्सप्लेन करना है हेडिंग्स के साथ, जिस तरह मैंने आप लोगों को अभी समझाया है। और साथ ही साथ आप लोगों ने इसकी डायग्राम ड्रॉ करनी है with the help of pen.
उम्मीद है कि आप लोग ज़रूर ये एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे क्योंकि इसमें आपका ही फ़ायदा है। इस तरह आप लोग की एग्ज़ाम प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी होगी। जी स्टूडेंट्स, तो आज हमने स्टडी किया endoplasmic reticulum को। साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि endoplasmic reticulum टू फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, जैसे कि rough endoplasmic reticulum और smooth endoplasmic reticulum. इसके बाद हमने rough endoplasmic reticulum और smooth endoplasmic reticulum को डिटेल में स्टडी किया और हमने डायग्राम भी इसकी ड्रॉ की। स्टूडेंट्स, जो क्विज़ मैंने आपको रिटन प्रैक्टिस के लिए दिया है, आपने इसकी रिटन प्रैक्टिस ज़रूर करनी है क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं और लॉन्ग क्वेश्चन की भी आपने ज़रूर प्रैक्टिस करनी है। उम्मीद है आज के lecture की आपको अच्छे समझ आ गई होगी। नेक्स्ट lecture तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।